बच्चों, आज हम संख्यांकन की भारतीय एवं अंतर्राष्ट्रीय प्रणाली में जानेंगे, अर्थात कैसे हम लिखते हैं भारतीय प्रणाली में संख्याओं को और अंतर्राष्ट्रीय प्रणाली में संख्याओं को लिखते हैं। संख्यांकन की भारतीय प्रणाली अर्थात इंडियन सिस्टम ऑफ न्यूमरेशन। इसमें हम दाईं ओर से शुरू करते हैं। इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, करोड़, दस करोड़। इसके आगे भी होती है, लेकिन अभी हम दस करोड़ तक ही बात करेंगे। एक उदाहरण लेते हैं। इकाई में तीन, दहाई में चार, सैकड़े में पाँच, हजार में चार, दस हजार वाले कॉलम में तीन, लाख वाले कॉलम में सात, दस लाख में पाँच, करोड़ में दो। तो अब ये हमारी संख्या बन गई दो करोड़ संतावन लाख चौंतीस हजार पाँच सौ तैंतालीस। एक दूसरा उदाहरण लेते हैं। इकाई में नौ, दहाई में दो, सैकड़ा में आठ, हजार में पाँच, दस हजार वाले कॉलम में सात, लाख वाले कॉलम में दो, दस लाख में तीन, करोड़ में पाँच और दस करोड़ वाले कॉलम में छः। तो अब इस संख्या को हम पढ़ते हैं। यह संख्या होगी पैंसठ करोड़ बत्तीस लाख पचहत्तर हजार आठ सौ उनतीस। यहाँ एक हम देखेंगे कि जब हम संख्याएं लिखती हैं तो दाहिनी ओर से तीन अंकों के बाद हमने कॉमा दिया, इसके बाद प्रत्येक दो दो अंक पर कॉमा दे रहे हैं। भारतीय संख्या पद्धति में हम ऐसा ही करते हैं। संख्यांकन की अंतर्राष्ट्रीय प्रणाली अर्थात इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ न्यूमरेशन। इसमें फिर हम दहाई की ओर से लेकर चलते हैं। सबसे पहले इसमें होता है इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, सौ हजार, मिलियन, दस मिलियन, सौ मिलियन, बिलियन और इसके आगे भी होते हैं, लेकिन हम अभी इतना तक ही बात करेंगे।
भारतीय संख्यन पद्धति में जो हमने उदाहरण लिया था जिस संख्या को, उसी संख्या को हम देखते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय पद्धति में उसे कैसे हम लिखते हैं और कैसे पढ़ते हैं। तीन को इकाई में रखते हैं, दहाई में चार, सैकड़े में पाँच, हज़ार में चार, दस हज़ार में तीन, सौ हज़ार में सात, मिलियन में पाँच, दस मिलियन में दो। तो हमारी संख्या बन गई पच्चीस मिलियन सात सौ चौंतीस हज़ार पाँच सौ तैंतालीस। इसी संख्या को हमने आ, इंडियन सिस्टम में पढ़ा था दो करोड़ संतावन लाख चौंतीस हज़ार पाँच सौ तैंतालीस। भारतीय संख्या पद्धति में हमने देखा था कि दाहिनी ओर से पहले तीन अंकों के बाद कॉमा लगाते थे, उसके बाद दो दो अंकों के पर लगाते थे। लेकिन अंतर्राष्ट्रीय पद्धति में हम दाहिनी ओर से प्रत्येक तीन अंकों के बाद कॉमा लगाते हैं। एक और दूसरा उदाहरण फिर हम लेते हैं। इकाई में नौ, दहाई में दो, सैकड़े में आठ, हज़ार में पाँच, दस हज़ार में सात, सौ हज़ार में दो, मिलियन में तीन, दस मिलियन में पाँच, सौ मिलियन में छः। तो अब ये संख्या हो गई छः छः सौ तिरपन मिलियन दो सौ पचहत्तर हज़ार आठ सौ उनतीस। यह संख्या इस संख्या को हमने भारतीय संख्या पद्धति में पढ़ा था पैंसठ करोड़ बत्तीस लाख पचहत्तर हज़ार आठ सौ उनतीस। अभी हमने भारतीय संख्या पद्धति और अंतर्राष्ट्रीय संख्या पद्धति में जाना। अगर हमें अंतर्राष्ट्रीय संख्या पद्धति में कोई संख्या है तो उसे भारतीय संख्या पद्धति में कैसे बदलें और भारतीय संख्या पद्धति की संख्या को हम अंतर्राष्ट्रीय में कैसे बदलें। तो इस टेबल में आप साफ देख रहे हैं दोनों एक दूसरे के नीचे लगाया गया है। आप देखें यहाँ एक उदाहरण देखें, दस लाख और उसके नीचे अंतर्राष्ट्रीय में है मिलियन, अर्थात दस लाख बराबर एक मिलियन या एक मिलियन बराबर दस लाख। इसी तरह से दस करोड़ बराबर सौ मिलियन, एक करोड़ बराबर दस मिलियन, एक लाख बराबर अंतर्राष्ट्रीय में सौ हज़ार हो जाएंगे। तो हम इस तरह से देख रहे हैं कि कैसे हम भारतीय से अंतर्राष्ट्रीय में बदलेंगे और ठीक इसके उल्टे हम अंतर्राष्ट्रीय से भारतीय में।